नमस्कार दोस्तों, आज हम करेंगे IGNOU BA Sanskrit B S K E एक सौ बयालीस रंगमंच एवं नाट्यकला। इसकी इकाई हम तीन करेंगे दोस्तों। इससे पहले हमने इकाई वन और इकाई टू कर ली है, वो चैनल की प्लेलिस्ट में डाल दी गई है, उसको आप जाकर देख सकते हो। इसमें हम एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक करेंगे। इसमें क्या दिया गया है दोस्तों, नाट्य मंडप निर्माण विधि। इसके अंदर वैसे तो दो ही चीज़ इंपॉर्टेंट है, एक तो भूमि शोधन और एक स्तंभों के देवता। लेकिन फिर भी हम क्या कर लेते हैं, इनके जो छह पार्ट है नाट्यक्रम निर्माण की विधि का, ये छह के छह हम कर लेते हैं। एग्जाम की दृष्टि से दोस्तों फटाफट करते चलेंगे इसको। यहाँ पर देखते हैं नाट्य मंडप निर्माण विधि। यह हमारे नाट्य मंडप निर्माण विधि के बहुत असाधारण कार्य के रूप में स्वीकार किया गया है। इसका निर्माण कार्य शास्त्रीय के साथ साथ सांस्कृतिक भी है। नाट्याचार्य नाट्य मंडप निर्माण विधि को सामाजिक की दृष्टि से स्थापित करता है, क्योंकि यह अभिनेताओं के साथ साथ सामाजिक से ही विशेष रूप से संबंधित है, इसलिए इसके निर्माण विधि के विषय में आचार्य भरत जी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों, इसका हम हिंदी अनुवाद करते हैं श्लोक का। जिस प्रकार नाट्य मंडप का निर्माण करना चाहिए उसके वस्तु यानी नाट्यगृह के भूमि आकार, परिणाम अथवा पूजन प्रयत्न पूर्वक जैसा करना चाहिए। यानी कि हम जिस भी भूमि का चयन करते हैं नाट्य के लिए, नाट्य मंडप के लिए, तो उसका हम निर्माण करने से पहले हमें क्या करना होगा, उसका आकार देखना होगा, उसका परिमाण देखना होगा और उसको हम पूजा करके ही उसके ऊपर नाट्य मंडप का निर्माण करना चाहिए। ये चीज़ कहते हैं दोस्तों आचार्य भरत जी। आइए इसके हम प्रकार देखते हैं किन किन स्टेप में नाट्य मंडप का निर्माण किया जाता है। नंबर एक है दोस्तों भूमि शोधन। भूमि शोधन यानी कि सबसे पहले हमें यह देखना चाहिए कि कौन सी भूमि इसके लिए उपयुक्त होगी नाट्य मंडप के निर्माण के लिए। आइए इसके हम देखते हैं। नाट्य मंडप का निर्माण जिस भूमि पर होता है उसका समुचित देखरेख आवश्यक है, इसलिए नाट्य मंडप का निर्माण के लिए भूमि शोधन अनिवार्य क्रम है। नाट्य मंडप को सर्वप्रथम भूमि खंड की परीक्षा करनी चाहिए, यानी कि जो भूमि का यूज करते हैं हम नाट्य मंडप बनाने के लिए, उसकी हमें परीक्षा करनी चाहिए। तदुपरांत वास्तुशास्त्र के परिणाम अनुसार शुभ की इच्छा से वस्तु का निर्माण करना चाहिए, यानी कि नक्षत्रों के हिसाब से भी हमें देखनी चाहिए दोस्तों कि वह भूमि कैसी है। यहाँ विभाग पद से भूमि की हेयता और उपदेयता का ग्रहण होता है। कहने का भाव यह है कि कौन सी भूमि त्याज्य है और कौन सी भूमि ग्रह करने योग्य है, यानी कि कौन सी भूमि त्याग करने के लिए उपयोगी है, कौन सी भूमि ग्रहण करने के लिए उपयोगी है नाट्य मंडप के लिए।
सबसे पहले भूमि शोधन करके हल से जोते और हड्डी, कील, खप्पड़ एवं घास फूस को निकाल दे, यानी कि उस भूमि की साफ सफाई कर ले दोस्तों। पहले घास फूस है, झाड़ी है या कुछ भी उसके ऊपर है, उसको हमें साफ सफाई कर लेनी चाहिए। फिर शोधन से तात्पर्य क्या है? उसकी साफ सफाई से है। नाट्यमण्डप का स्थल स्वच्छ होना चाहिए, साफ होना चाहिए। यह मानुषी और देवी दोनों कार्य है, इसलिए नाट्यमण्डप का स्थान सब प्रकार से उत्तम होना चाहिए। दोस्तों आपको इसकी भूमि शोधन है ये अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। इसके बाद हम करते हैं इसका दो विभाजन। आचार्य भरत नाट्यमण्डप निर्माण के क्रम में भूमि विभाजन भी की भी बात करते हैं। कौन करते हैं? भरत जी करते हैं आचार्य। किस भूमि पर नाट्यमण्डप बनाना उचित होगा उसका ठीक प्रकार से निर्धारण करना ही भूमि विभाजन कहलाता है। इसके संबंध में नाट्यशास्त्र में कहा गया है, जो भूमि समतल, शिखर, कठोर, काली और गौर वर्ण की, उसी भूमि पर हमें क्या करना चाहिए? नाट्यमण्डप बनाना चाहिए। यहाँ पर काली और गौर, ये दोस्तों वर्ण का मतलब होता है रंग, यानी काली मिट्टी का हो या गोरी या भूरी मिट्टी का भूमि होना चाहिए। उसके ऊपर हमें क्या करना चाहिए? नाट्यमण्डप का निर्माण करना चाहिए। यहाँ समापद का अवश्य स्वभाव से अधिक ऊंची और अधिक नीची न होनी चाहिए, यानी कि हिसाब से होनी चाहिए, जिस हिसाब से होनी चाहिए, ना तो ज़्यादा ऊंची होनी चाहिए भूमि वो, ना ही नीची होनी चाहिए। शिखर का अर्थ अचल स्वभाव वाला, कठिन का अर्थ है भूमि उसर ना हो, यानी कि भूमि नम नम ना हो, यानी कि दस्ती ना हो, दलदल वाली जगह ना हो। कृष्णा भूमि गोरा चपद वाक अर्थ में प्रयुक्त होता है। दूसरे शब्दों में हम इसका अर्थ तो काली और गोरी मिश्रित भूमि को करते हैं, यानी कि भूमि क्या है? काली और गोरी या काली गोरी मिलाकर जो कलर बनता है उस प्रकार की मिट्टी होनी चाहिए। नंबर तीन, स्थापना, यानी कि नाट्यशास्त्र में नाट्यमण्डप की स्थापना विधि भी बताया गया है। इसका उद्देश्य नाट्यमण्डप के उद्देश्य और निर्विघ्न कार्य समाप्ति से है, यानी कि जब स्थापना करते तो हमारा स्थापना क्या सुचारू रूप से चल सके नाट्य और बिना किसी बाधा के उसके। यह बताया गया है कि शुभ नक्षत्रों के योग में ही नाट्यमण्डप की स्थापना करनी चाहिए। शंख दुदुबी के घोष के साथ मृदंग, पवन आदि का बाजे बजाते हुए इसकी हमें क्या करनी चाहिए? स्थापना करनी चाहिए।
आगे दोस्तों इसके अंदर दिया गया है कि हम इसकी स्थापना करते हैं ना, तब सभी प्रकार की अच्छी अच्छी चीज़ों के साथ करते हैं, यानी कि ढोल नगाड़े बजाकर या पुष्प चढ़ाकर, इसका पूजन कर कर, हवन कर कर, ब्राह्मणों को दान देकर इसकी हमें क्या करनी चाहिए, स्थापना करनी चाहिए। यहाँ पर लिखा भी हुआ है पूर्व पूर्व दिशा, यानी कि यहाँ पर देखो दोस्तों, रात्रि में नाना प्रकार के भोजनों से युक्त गंध पुष्प फल आदि से युक्त सभी दिशाओं में बलि देनी चाहिए, क्योंकि पहले टाइम पे बलि प्रचलित थी। पूर्व दिशा में सफ़ेद अन्न से युक्त, दक्षिण में नीले रंग से का अन्न, पश्चिम में पीला अन्न और उत्तर में लाल रंग के अन्न की बलि देनी चाहिए। जिस दिशा में जिस प्रकार के देवता की कल्पना की गई है उसी दिशा में उसी प्रकार की बलि मंत्रों के साथ देनी चाहिए। यानी कि यहाँ पर दोस्तों जो बलि दी गई है वो अन्न की बलि की बात की गई है, न कि किसी पशु जानवर की। यहाँ पर भित्ति क्रम दोस्तों, यानी कि नाम से ही स्पष्ट होता है भित्ति। भित्ति का मतलब होता है दीवार दोस्तों। क्रम यानी उसका क्रम, यानी कि उसकी सजावट या कैसे स्थापना की जानी चाहिए नाट्य मंडप के ऊपर दीवारों की। नाट्य मंडप की मुख्य आधार भित्ति ही है। इसी भित्ति में स्तंभ, नागदंत, वातायन तथा द्वार आदि की रचना होती है। इसके निर्माण में विषय के नाट्य शास्त्र में कहा गया है, एवं तु स्थापनां कृत्वा भित्ति कर्म प्रायोजयत, अर्थात नाट्य मंडप की स्थापना के बाद भित्ति कर्म करना चाहिए। भित्ति ऐसी हो जिसमें वातायन छोटे हो, यानी कि हवा के लिए जो छोड़ते हैं हम रोशनदान, वो क्या होने चाहिए, छोटे होने चाहिए। आचार्य भरत ने भित्ति प्रसाधन का अत्यंत कलात्मक और परिष्कृत रूप से प्रस्तुत किया है। भित्ति कर्म के अंतर्गत ही भित्ति लोप सुधाक्रम भी आता है। यानी कि भित्ति क्या होनी चाहिए दोस्तों, हमारी अच्छी होनी चाहिए, साफ होनी चाहिए, भित्ति पर लेप होना चाहिए, जिसको हम आज के टाइम दीवारों पर लिपाई बोलते हैं। वो लेप का कार्य किससे होना चाहिए, शंख, बालू या सिथौई आदि के चूर्ण से होना चाहिए। और हमें यह भी बताया गया नाट्यशास्त्र में कि नाट्य मंडप की भित्ति चारों ओर से श्लिष्ट ईंटों से बनी होनी चाहिए। आगे दोस्तों स्तंभ कर्म। स्तंभ क्या होता है दोस्तों, जिसको हम पाए बोलते हैं, यानी कि मकान जिसके ऊपर खड़े होते हैं, पिलर का एक नाम दे सकते हो आप इसको, ये भी होना चाहिए। आचार्य भरत ने दृढ़ नाट्य मंडपों की रचना के लिए भित्तियों के साथ साथ स्तंभों की स्थापना एवं रचना को क्रम का स्पष्ट किया है। यानी कि इसमें कहा गया है दोस्तों शुभ तिथि नक्षत्र एवं करण के योग होने पर रोहिणी एवं श्रवण नक्षत्र में स्तंभों की स्थापना करनी चाहिए। स्तंभ स्थापना की विधि प्रसंग में चारों वर्णों के स्तंभों के मूल में स्वर्ण और रजत, ताम्र, लोहा आदि धातुओं का रखने का विधान है। यानी कि जब हम इनके स्तंभ बनाते हैं तो ये धातु उसके अंदर रखने का विधान है। भारतीय परंपरा किसी भी कार्य के लिए शुभ समय में अत्यधिक महत्व होता है। भारतीय परंपरा में कोई भी कार्य करते हैं तो उसके लिए हमें शुभ समय का महत्व होता है। यथार्थ जहाँ स्तंभ में भी रोहिणी एवं श्रवण नक्षत्र का उपयुक्त माना गया है, जिसका एक वैज्ञानिक कारण भी है कि इस नक्षत्रों में वातावरण नाट्य मंडप कर्म के अनुकूल होता है। नाट्य मंडपों में स्तंभों की संख्या भी बतलाई गई है। आचार्य भरत के अनुसार चतुरस्र नाट्य मंडप के लिए केवल 24 स्तंभों की आवश्यकता होती है, जिनमें 10 स्तंभ तो प्रेक्षागृह में सोपानकृति आसनों के बाहर होंगे और शेष छह स्तंभ पूर्व स्थापित स्तंभों के चार चार हाथ के अंतर में दक्षिण और उत्तर की ओर होने चाहिए। इन सोलह स्तंभों के अतिरिक्त शेष आठ स्तंभों की स्थापना करनी चाहिए, जिन पर आठ स्तंभ के स... जिन पर आठ हाथ के स्तंभ रखे हो। आचार्य भरत के अतिरिक्त अभिनवगुप्त, शंकुक, भट्टोलभट्ट आदि भी स्तंभ संख्या एवं रचना विधान को प्रस्तुत किए हैं। यानी कि दोस्तों स्तंभ के बारे में बताया गया है इसके अंदर। ये इसका मैप है कि चार स्तंभ अंदर और दो इनके साइड में और दो इस साइड में और दो नीचे। ठीक है दोस्तों, इसको आप देख लेना अच्छी तरह से। यहाँ पर स्तंभों के देवता दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है नाट्य मंडप निर्माण में स्तंभों के देवता की क्या भूमिका होती है। तो यहाँ पर देखते हैं स्तंभों के देवता दोस्तों, यानी कि हम हमारे सामाजिक जीवन में भी देखते हैं इस कोने में इस देवता का वास है, इस कोने में इस देवता का वास है। सूर्य की तरफ हमारा दरवाजा होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, ये चीज़ हमें अपने नक्षत्रों में पंडित ब्राह्मणों के माध्यम से हम सुनते आए हैं। इसमें भी वही रोल है। नाट्यशास्त्र परंपरा में स्तंभों के देवता होते हैं क्योंकि यही स्तंभ नाट्य मंडप के भार का वहन करते हैं। आचार्य भरत के अनुसार स्तंभ चार प्रकार के होते हैं जिनका नाम नाट्यशास्त्र में इस प्रकार से मिलता है, यानी कि पश्चिम तथा उत्तर वायव्य कोण में स्थापित वैश्य स्तंभ की सारी विधियां पीत वर्ण की होनी चाहिए। यानी कि जो स्तंभ मकान के चार कोने होते हैं दोस्तों, चारों कोनों पर एक एक पिलर दिया जाता है, बीम दिया जाता है, खड़ा बीम।
ये कह रहा है पश्चिम और उत्तर की दिशा का जो होते हैं उसमें क्या है, वैश्य स्तंभ की सारी विधियां पीत वर्ण की होनी चाहिए, यानी पीले रंग की होनी चाहिए। ब्राह्मणों को घी और चावल देना चाहिए। पूर्व उत्तर दिशा के मध्य ईशान कोण में स्थापित शुद्ध स्तंभ पर समस्त विधान प्राय नील वर्ण के पदार्थों से अच्छी तरह करनी चाहिए। ब्राह्मणों को खिचड़ी खिलानी चाहिए। इस प्रकार यह दिशा का महत्व प्रतिपादित है। दिक्पल्लों की पूजा यहाँ होती है। यदि रंगों की बात की जाए तो लाल रंग ब्रह्मा का, पीला रंग विष्णु का, सफेद रुद्र का, काला इंद्र या यम का, यम मतलब यमराज का आदि के रूप में स्वीकार किया गया है। नाट्यमण्डप तैयार हो जाने पर देवों की पूजा की जाती है और नांदी में भी देव स्तुति या देवता स्तुति मिलती है। इसी के साथ दोस्तों हमारे ये तीन पॉइंट तीन यूनिट है, ये कंप्लीट होती है। इसके हम यहाँ पर कुछ एक शब्द दे रखे हैं, ये और कर लेते हैं। भूमि शोधन का मतलब क्या होता है? पृथ्वी का शोधन अर्थात भूमि का परिष्कार। विभाजन का अर्थ होता है नाट्यमण्डप में भूमि का आकार प्रकार का सम्यक निर्धारण एवं उपयुक्त भूमि पर नाट्यमण्डप बनाने का निर्णय लेना विभाजन के अंतर्गत आता है। स्थापना, नाट्यमण्डप की स्थापना यानी निर्माण करना स्थापना कहलाता है। भित्तिकर्म, नाट्यमण्डप को तैयार करने के लिए भित्ति या दीवार का निर्माण क्या कहलाता है? भित्तिकर्म। स्तंभ, नाट्यमण्डप का मुख्य आधार स्तंभ है। इसी के साथ दोस्तों हमारी ये यूनिट कंप्लीट होती है। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द प्राप्त हो सके।